आइए बच्चों, अब हम समझेंगे सजातीय लक्षण और समवृत्ति लक्षण क्या है। तो सजातीय लक्षण मतलब ऐसे लक्षण जिसमें उत्पत्ति एक जैसी है और कार्य अलग-अलग होते हैं। इसे समझने के लिए हम पौधों का और जंतुओं का दोनों का उदाहरण ले सकते हैं। और ये सजातीय लक्षण और समवृत्ति लक्षण ये परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये चार नंबर के लिए पूछा जाता है। तो इसमें जब आपको उत्तर लिखना होगा तब आपको उदाहरण जरूर देना होगा। तो आज ऐसे ही हम सजातीय लक्षण और समवृत्ति लक्षणों को कुछ उदाहरणों के द्वारा समझेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सजातीय लक्षण की। तो सजातीय लक्षण में सबसे पहले हम उदाहरण देखते हैं पौधों का। तो यहाँ पर आपको कुछ पौधे दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि कद्दू, कद्दू का पौधा है, आलू, आलू का पौधा भी दिख रहा है, और तीसरा है नींबू का पौधा। तो कद्दू के पौधे में आपको दिख रहा है कुछ एक मुड़ी हुई संरचना दिख रही है जिसे हम कहते हैं प्रतान या टेंड्रिल कहा जाता है। दूसरा आलू, आलू को तो आप अच्छे से पहचानते हैं, आलू या कंद, जिसमें आपको छोटी-छोटी कलिकाएं, आपने देखा भी होगा घर में छोटी-छोटी कलिकाएं दिखती हैं और उन कलिकाओं से ही फिर एक पौधे का निर्माण होता है। तो ये हो गया आलू। तीसरा है नींबू, नींबू में आपको कांटे दिखाई दे रहे हैं। तो अब हम इसकी इन तीनों पौधों की उत्पत्ति की बात करते हैं। क्या इन तीनों पौधों की उत्पत्ति एक जैसी हुई है? तो हम देखते हैं कि तीनों पौधों की उत्पत्ति जो है ये तने की कलिका से ही हुई है। तने की कलिका रूपांतरित होके ही कद्दू में प्रतान बन गया। तने की कलिका में रूपांतरण हुआ तो क्या बन गया? कंद बन गया। वैसे ही तने की कलिका का रूपांतरण हुआ तो क्या बन गए? कांटे बन गए। तो हम कह सकते हैं कि तीनों पौधों में तने की कलिका रूपांतरित होके प्रतान, कंद और कांटों का निर्माण किया या कांटों का निर्माण हुआ। तो इस प्रकार के लक्षण जिसमें उत्पत्ति एक जैसी, तो तीनों की उत्पत्ति एक जैसी हुई। अब इनके कार्य की बात करते हैं, क्या इनके कार्य अलग-अलग है? बिल्कुल, इन तीनों के कार्य अलग-अलग हैं। जब प्रतान की बात करेंगे तो प्रतान का कार्य है पौधे को सहारा प्रदान करना। वहीं आलू कंद की बात करेंगे तो ये भोजन संग्रहित करने का कार्य करती है। तीसरा, नींबू में कांटों की बात करेंगे तो ये कांटे क्या करते हैं? वाष्पोत्सर्जन की दर को कम करते हैं और शिकारी जो जानवर होते हैं, शाकाहारी जानवर होते हैं, जो ये नींबू के पौधे को खाने के लिए आते हैं, तो ये नींबू का पौधा अपने आप की रक्षा करेगा ऐसे जानवरों से, अपने आप को बचाता है। तो कैसे बचा रहा है? क्योंकि इसमें कांटों का निर्माण हुआ है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि इन पौधों में कार्य जो है अलग-अलग है, लेकिन इनकी उत्पत्ति एक समान हुई है तने की कलिका से, इसलिए हम इस प्रकार के लक्षण को सजातीय लक्षण कहते हैं। चलिए बच्चों, सजातीय लक्षण को समझने के लिए हम जंतुओं का उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ चित्र आपको दिखाई दे रहा है जिसमें हड्डियां दिख रही हैं। जैसे सबसे पहले आप देखेंगे कि पक्षी और चमगादड़, इनकी, इनके पंख आपको दिखाई दे रहे हैं। पंख में जो हड्डियां अंदर में आप देख सकते हैं किस प्रकार से दिखेगा। उसके बाद हम बात करते हैं डॉल्फिन और सील के पंख आपको दिखाई दे रहे हैं। आगे जाते हैं तो कुत्ता और भेड़ की अगली टांग आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। और फिर है मनुष्य और छछूंदर के अग्रपाद। जब इन सभी जीवों की, इन सभी जंतुओं की अगर हम हड्डियों की बात करें तो इन सब की हड्डियों में जो अगली हड्डी है ये ह्यूमेरस है, और इस अगली हड्डी से जुड़ी हुई जो दूसरी हड्डियां है वो है रेडियस और अल्ना। आप सब में ये देख सकते हैं, अगली हड्डी है ह्यूमेरस और इन हड्डी से जुड़ी हुई जो अगली दूसरी हड्डियां है वो है रेडियस और अल्ना। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि इन सभी जीवों के, इन सभी जानवरों के जो पूर्वज थे वो एक जैसे थे, क्योंकि इन सब में हड्डियां जो है एक जैसी है, तो इनके पूर्वज एक जैसे हुए, मतलब इन सभी जानवरों की उत्पत्ति एक ही पूर्वज से हुई है। चलिए अब हम इनके कार्य की बात करते हैं। तो कार्य अगर हम बात करेंगे, पक्षी और चमगादड़ के कार्य की बात करेंगे तो इनका कार्य होता है उड़ना। इनमें जो पंख होते हैं ये उड़ने में सहायक होते हैं। दूसरा डॉल्फिन और सील, इनके जो पंख होते हैं इन्हें पानी में तैरने में सहायता करते हैं। फिर है अगली टांग, जो कि कुत्ते और भेड़ में जो अगली टांग पाई जाती है, ये इनको दौड़ने में, चलने में सहायता करते हैं। और मनुष्य में जो अग्रपाद होते हैं या छछूंदर में जो अग्रपाद होते हैं, ये किसी भी चीज़ को पकड़ने में सहायता करते हैं। इस प्रकार से हम देखते हैं कि इन सभी जंतुओं की उत्पत्ति तो एक जैसी है, लेकिन इनके कार्य कैसे हैं, अलग-अलग है। इसलिए ऐसे लक्षणों को हम सजातीय लक्षण कहते हैं। तो बच्चों, सजातीय लक्षण में आप फिंच पक्षी का भी उदाहरण दे सकते हैं, क्योंकि फिंच पक्षी जो होते हैं इनका, अ, अ, ये फिंच पक्षी जो होते हैं इनके पूर्वज भी एक जैसे थे, मतलब इनकी उत्पत्ति एक समान पूर्वज से हुई है, लेकिन इनके कार्य जो है ये अलग-अलग है। तो फिंच का उदाहरण देकर भी आप लिख सकते हैं परीक्षा में। अब हम बात करते हैं समवृत्ति लक्षण की।
तो समवृत्ति लक्षण को आप ऐसे याद रखेंगे कि सजातीय लक्षण में जो हमने परिभाषा देखी है उसी का उल्टा हो जाएगा समवृत्ति लक्षण में। कैसे? तो समवृत्ति लक्षण मतलब ऐसे लक्षण जिसमें उत्पत्ति अलग-अलग है लेकिन कार्य कैसे है? समान है। लेकिन सजातीय लक्षण में हमने क्या बोला था? सजातीय लक्षण ऐसे लक्षण जिसमें उत्पत्ति एक जैसी है और कार्य अलग-अलग है। तो आप दोनों का डिफरेंस समझ गए होंगे। तो चलिए समवृत्ति लक्षण को भी हम उदाहरण से समझते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं पक्षी के पंख दिखाई दे रहे हैं और वहीं पर आप देख रहे हैं तितली के पंख दिखाई दे रहे हैं। तो पक्षी के जो पंख होते हैं इसका जो निर्माण होता है ये इसके अग्रटांग से बने हैं। पक्षी के पंख कैसे बने? इसकी अग्रटांग से बने हैं। वहीं तितली के पंख की अगर हम बात करेंगे तो तितली के जो पंख है इसके अग्रटांग से न बनकर इसकी त्वचा से बने हैं। तो तितली के पंख किससे बने हैं? त्वचा से बने हैं। वहीं पक्षी के पंख किससे बने हैं? इसकी अग्रटांग से बने हैं। तो दोनों की उत्पत्ति हुई ना अलग-अलग। अब इनके कार्य की बात करते हैं तो दोनों का कार्य मतलब पक्षी में जो पंख पाए जाते हैं और तितली के जो पंख पाए जाते हैं, हम अच्छे से जानते हैं कि पंख की सहायता से वो क्या करते हैं? उड़ते हैं। तो दोनों के कार्य क्या हो गए? समान हो गए, लेकिन इनकी उत्पत्ति कैसी हुई? असमान, अलग-अलग। तो इस प्रकार के लक्षणों को हम क्या कहेंगे? बिल्कुल सही, समवृत्ति लक्षण कहेंगे। एक और उदाहरण लेते हैं, हम पौधों का उदाहरण लेते हैं। पौधों का उदाहरण भी आप परीक्षा में लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं शकरकंद और दूसरा आप देख रहे हैं आलू। तो शकरकंद जहाँ पर एक संशोधित जड़ है, वहीं आलू जो है ये संशोधित तना है। तो तने का रूपांतरण आलू में हुआ है, यहाँ हम कह सकते हैं कि जड़ का रूपांतरण शकरकंद में हुआ है। तो दोनों की उत्पत्ति क्या हुई? अलग-अलग हुई। लेकिन दोनों के कार्य की अगर हम बात करेंगे तो दोनों का कार्य है भोजन को संग्रहित करके रखना, भोजन का संग्रहण करना। तो ये समवृत्ति लक्षण का बहुत अच्छा उदाहरण है कि ऐसे लक्षण जिसमें उत्पत्ति अलग-अलग होती है लेकिन कार्य समान होते हैं, ऐसे लक्षण को हम समवृत्ति लक्षण कहते हैं। बच्चों, अब हमारा अगला टॉपिक है चयन और विकास। तो जब डार्विन का बीगल का सफ़र खत्म हुआ था और वो इंग्लैंड वापस आ गए थे, जितना भी जानकारी उन्होंने इकट्ठी की थी, जितना भी विवरण उनके पास आ गया था, उन पर वो अध्ययन करने लगे।
उस समय कृत्रिम चयन के बारे में उन्हें यह पता चला कि कृत्रिम चयन ऐसा चयन है जिससे मनुष्य अपनी इच्छा अनुसार पसंदीदा लक्षणों का चुनाव करता है और नई नई प्रजातियों का, चाहे पौधों की बात करें या जानवर की बात करें, नई नई प्रजातियों का निर्माण कर सकता है। तो उनके मन में आया कि प्रकृति में जो इतने सारे विविध प्रकार के जो जीव दिखते हैं, क्या वे भी किसी चयन प्रक्रिया का नतीजा है? फिर डार्विन ने आगे चलकर प्राकृतिक चयन क्या होता है इसके बारे में बताया। डार्विन ने कहा कि प्राकृतिक चयन भी एक प्रकार से प्रकृति के द्वारा स्वतः चलने वाली प्रक्रिया है, जिसमें प्रकृति अपनी इच्छा अनुसार ही चुनाव करेगी कि कौन सा जीव जीवित रहेगा, कौन सा नहीं। तो इस प्रकार का जो चयन है उसे हम प्राकृतिक चयन कहते हैं। तो बच्चों, ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है कि प्राकृतिक चयन और कृत्रिम चयन में क्या अंतर है, प्राकृतिक चयन किसे कहते हैं, कृत्रिम चयन किसे कहते हैं, ये भी प्रश्न आ सकते हैं। इन्हें आपको उदाहरण देकर समझाना होगा। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि प्राकृतिक चयन मतलब कैसा चयन होता होगा। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं मूली का खेत नजर आ रहा है, ये मूली का खेत है और काफ़ी मूली के पौधे हमको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अगर प्राकृतिक आपदा आ गई, बाढ़ आ गई, तो क्या होगा, पौधे बह जाएंगे। तो यहाँ पर दिख रहा है कि कुछ पौधे जो है बह गए, लेकिन कुछ पौधे बच गए। तो जो पौधे बच गए हम कह सकते हैं कि उन्हें प्रकृति ने चुना। तो इस प्रकार का जो चयन हुआ उसे हम प्राकृतिक चयन कहते हैं। प्राकृतिक चयन को समझने के लिए आइए हम फैट सिमुलेशन के द्वारा समझेंगे कि प्राकृतिक चयन क्या है।
यहाँ एक मैदान, एक सफ़ेद रंग का खरगोश दिख रहा है। खरगोश भोजन की तलाश में इधर उधर घूम रहा है। अब देखिए उसे भोजन मिल गया। वहाँ कुछ समय बाद एक और खरगोश आ जाता है। अब इन खरगोश के बीच में जब लैंगिक प्रजनन होता है तो धीरे-धीरे इनकी संख्या बढ़ने लगती है। जैसी खरगोश की संख्या बढ़ती है, आप ग्राफ में भी देख सकते हैं कि कैसे ग्राफ ऊपर की ओर जा रहा है। जब खरगोश की संख्या धीरे-धीरे कम होगी तो ग्राफ नीचे की ओर जाएगा। अब देखिए कुछ भेड़िया आ जाते हैं जो खरगोश का शिकार करने लगते हैं। ये भेड़िया कुछ खरगोश को अपना भोजन बना लेते हैं। अब फिर से धीरे-धीरे खरगोश की संख्या कम होने लगी। तो आप ग्राफ में देख सकते हैं कि कैसे ग्राफ का जो लेवल है वो नीचे की तरफ आ रहा है। अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए खरगोश फिर से लैंगिक प्रजनन से नए खरगोश जन्म लेते हैं। धीरे-धीरे फिर से इनकी संख्या बढ़ जाती है।
फिर से आप ग्राफ में देख सकते हैं कि जैसी संख्या बढ़ी, ग्राफ ऊपर की ओर जा रहा है। अब कुछ समय बाद खरगोश के एक और नई प्रजाति आ जाती है, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं भूरे रंग का खरगोश जब उस मैदान में आ जाता है। अब क्या होगा? फिर से इन खरगोशों में लैंगिक प्रजनन होने लगेगा। लैंगिक प्रजनन से नए भूरे रंग के खरगोश का जन्म होगा। देखिए, जैसे ही नए भूरे रंग के खरगोश का जन्म हुआ, इनकी संख्या बढ़ने लगी। आप ग्राफ में भी देख सकते हैं कैसे ग्राफ ऊपर की तरफ़ जा रहा है। फिर से यहाँ पर जब भेड़िया शिकार करने आया, उन्होंने कुछ खरगोश को खा लिया। जब सफ़ेद खरगोश को ये भेड़िया ज़्यादा खाता है तो इनकी संख्या धीरे धीरे कम हो जाती है। भूरे रंग के खरगोश ने इस आपदा से अपने आप को बचा लिया तो इनकी संख्या धीरे धीरे क्या होने लगेगी, बढ़ने लगेगी। तो जो जीव बच जाता है उसकी आबादी धीरे धीरे बढ़ने लगती है। तो हम कह सकते हैं कि प्रकृति ने इन जीवों को चुना, इसलिए भूरे रंग के खरगोश की संख्या बढ़ने लगी और सफ़ेद रंग के खरगोश की संख्या धीरे धीरे कम होने लगी। तो क्योंकि प्रकृति ने इसे चुना, इसलिए हम इसे प्राकृतिक चयन कहते हैं।
बच्चों, अब हम बात करते हैं कृत्रिम चयन और इसको एक उदाहरण के द्वारा समझेंगे। कृत्रिम चयन जिसको मनुष्य अपने पसंदीदा लक्षणों का चुनाव करेगा, पौधों के कुछ लक्षणों का चुनाव करेगा और एक नई फसल या नई प्रजाति का निर्माण करेगा। ऐसे ही कुछ पसंदीदा लक्षणों के जानवरों का चुनाव करेगा और उनसे एक नई प्रजाति का निर्माण करेगा। इस प्रकार का जो चयन होता है उसे हम कृत्रिम चयन कहते हैं। आपने देखा होगा कि पालतू कुत्तों की अधिकतम नस्लें आपने देखी होगी, अलग-अलग प्रकार के कुत्ते आपने देखे होंगे। तो ये कैसे बने? इन्हें इन्हें मनुष्य ने बनाया है अपने पसंदीदा लक्षणों का चुनाव करके। इस प्रकार से पालतू कुत्तों की अलग-अलग नस्ल बनाई गई है। तो ये किसका उदाहरण हो गया? कृत्रिम चयन का। और आप देख रहे हैं कि फसलों की अगर हम बात करें तो गेहूं की बहुत सारी किस्में, चावल की, धान की बहुत सारी किस्में आप खाते हैं। तो ये इतनी अलग-अलग प्रकार की प्रजातियां हम देखते हैं, तो ये कहाँ से बनी, कैसे बनी? तो इनको कृत्रिम चयन के द्वारा बनाया गया है। ऐसे ही आप देख देख सकते हैं, गुलाब को देखिए, अलग-अलग प्रकार के गुलाब, छोटे आकार के, बड़े आकार के, अलग-अलग रंग के ये गुलाब आप देख रहे हैं। तो ये भी कैसे बने? इसे भी मनुष्य ने अपनी इच्छा अनुसार अच्छे लक्षणों का चुनाव करके इस प्रकार के गुलाबों का निर्माण किया है। तो ये भी किसका उदाहरण हो गया? कृत्रिम चयन का। ऐसे ही आप देखेंगे गुड़हल के फूल को देखेंगे, गुड़हल के फूल भी बहुत अलग-अलग रंग के आप देख सकते हैं, आकार में भी ये छोटे बड़े आप देख सकते हैं।
तो ये भी कृत्रिम चयन का बहुत अच्छा उदाहरण है। ऐसे बच्चों अपने मार्केट जब आप जाते हैं तो फलों को देखते हैं आप, पहले जो फल हुआ करते थे अभी जो आप फल देखते हैं काफ़ी ताज़े दिखाई देते हैं, आकार में काफ़ी बड़े भी होते हैं और इनमें काफ़ी पोषक तत्व भी होते हैं। तो ये फलों का निर्माण भी कैसे हो रहा है, जिसको हम हाइब्रिड कहते हैं, इन फलों का निर्माण भी कैसे हो रहा है, कृत्रिम चयन के द्वारा हो रहा है। इसे हम अपनी इच्छा अनुसार बना रहे हैं। ऐसे ही आप देख रहे हैं यहाँ पर सब्जियाँ, ठीक है, तो यहाँ सब्जियाँ देख रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सरसों का एक पौधा दिख रहा है और सरसों की इस प्रजाति से इसके अलग-अलग भाग से ही बहुत सारी सब्जियों का निर्माण किया गया है, बहुत सारी प्रजातियां बनाई गई और जिसको हम खाते हैं सब्जी के रूप में। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सरसों की ये प्रजाति है, इससे नवल गोल, अगर इसके तने से एक प्रजाति बनी नवल गोल, नवल गोल जो तने का एक रूपांतरित भाग है, ठीक है, इसकी पत्तियां छोटी-छोटी होती है और तना जैसा दिखता है हरे रंग का, जिसको हम सब्जी के रूप में खाते हैं। वैसे ही सरसों के पौधे से एक और प्रजाति का निर्माण हुआ जिसको हम कहते हैं मूली, मूली, ठीक है, ये जड़ है, ठीक है, इसे भी हम खाते हैं। ब्रोकली आपने देखा होगा जो गोभी के जैसा ही दिखता है, लेकिन ये बहुत हरे रंग का होता है, तो इस ये भी काफ़ी पौष्टिक होता है, इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में पोषक तत्व होते हैं। तो ये भी क्या है, इसका भी जो निर्माण हुआ है ये पुष्पकलिका और तने से इसका निर्माण हुआ है। तो ये भी एक प्रजाति जिसको हम सब्जी के रूप में खाते हैं। ऐसे ही है पत्ता गोभी, पत्ता गोभी और फूल गोभी, ये दो सब्जियां और है जिसका भी निर्माण पत्ता गोभी मतलब पर्णकलिका से हुआ है, फूल गोभी मतलब पुष्पकलिका से इसका निर्माण हुआ है। तो इस प्रकार से हम बहुत अलग-अलग प्रकार की प्रजातियों का निर्माण करते हैं कृत्रिम चयन के द्वारा और फिर इन्हें सब्जी के रूप में खाते हैं। तो डार्विन ने चयन की प्रक्रिया को समझाया था और उन्होंने बताया था कि जो चयन है ये दो प्रकार का होता है, कृत्रिम और प्राकृतिक चयन। डार्विन के बाद एक और वैज्ञानिक आए जिनका नाम था अल्फ्रेड रसेल वेलेस। ये जो वैज्ञानिक थे ये भी बीगल यात्रा पर गए डार्विन के बाद। इन्होंने भी बहुत सारे स्तनधारी जीवों पर अध्ययन किया, तितलियों पर अध्ययन किया और बहुत सारी जानकारी इन्होंने भी इकट्ठी की। और जानकारी एकत्रित करने के बाद वो डार्विन ने जो निष्कर्ष निकाला था वैसे ही निष्कर्ष पर ये पहुंचे। और इन्होंने भी बताया कि जो नई नई जीव आते हैं, नई नई जीवों की जो प्रजातियां आती है, इनका निर्माण पहले से उपस्थित प्रजातियों से ही हुआ है। ये भी वेलेस और डार्विन दोनों ने बताया था।
अब हम बात करेंगे विकास के सिद्धांत की। तो डार्विन और वेलेस ने जब जीवों पर गहन अध्ययन किया था तो उन्होंने कुछ निष्कर्ष निकाले, कुछ नतीजे निकाले, उसके आधार पर उन्होंने जीवों के विकास के कुछ सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। ये सिद्धांत क्या-क्या है इसके बारे में हम जानते हैं। उसके पहले हम ये जानेंगे कि इससे संबंधित परीक्षा में प्रश्न कैसे आता है। तो इससे संबंधित परीक्षा में प्रश्न आपको पूछा जाता है कि जीवों के विकास के सिद्धांत के मुख्य बिंदु क्या है। ये चार नंबर के लिए प्रश्न आता है और आपको कम से कम चार पॉइंट लिखना होता है। तो विकास के सिद्धांत में हम कुछ छह पॉइंट पढ़ेंगे, उसमें से जो आपको सबसे सरल लगते हो वो चार पॉइंट आप परीक्षा में लिख सकते हैं। तो सबसे पहला जो सिद्धांत डार्विन और वेलेस ने दिया था, उन्होंने बताया कि जीवों में विविधता पाई जाती है और जिसके कारण उनकी जो जीने की क्षमता होती है उनमें भी अंतर पाया जाता है। कोई जीव बहुत ज़्यादा जीता है, कोई जीव कम जीता है। जो जीव ज़्यादा जीता है वो अपने आप को उस परिवेश में ढाल लेता है और फिर धीरे से उनसे एक नई प्रजाति का निर्माण होता है। तो ये किस वजह से हो रहा है? क्योंकि जीवों में विविधता पाई जाती है और जो अपने आप को उस परिवेश में नहीं ढालेगा वो जीव या तो बचेगा नहीं या धीरे-धीरे उसकी संख्या क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। दूसरा सिद्धांत डार्विन और वेलेस ने विकास का सिद्धांत दिया था। उन्होंने बोला कि विश्व में जितनी भी प्रजातियों की रचना हुई है वो एक झटके में नहीं बल्कि पहले से मौजूद प्रजातियों से होती है। जैसे कि अगर हम बोलेंगे कि मनुष्य जो बना है वो एक झटके में नहीं बना है। हमने देखा कि कैसे मनुष्य के जो पूर्वज थे वानर हुआ करते थे, कैसे वानर से फिर धीरे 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 विकास के क्रम में इतना विकास हुआ कि मनुष्य का निर्माण हुआ। तो किसी भी प्रजाति का निर्माण एक झटके से नहीं होता है, ये उन्होंने बताया। तीसरा सिद्धांत बताया, विविध जीवों की उत्पत्ति एक समान पूर्वज से हुई है, इसलिए विकास की प्रक्रिया को एक शाखित पेड़ के द्वारा दर्शाया गया है। अब शाखित पेड़ का मतलब क्या है, तो इसको हम एक उदाहरण से समझते हैं। जैसे यहाँ पर आप उदाहरण ले लेते हैं फिंच पक्षी का, कि जितने भी फिंच पक्षी में विविधता दिखती है, तो ये जितने भी विविध फिंच बने इनके पूर्वज कैसे थे, एक जैसे थे, इन सब में सजातीय लक्षण थे। तो ये जो एक जैसे पूर्वज थे, तो ये देखिए ये फिंच है, फिंच से और चार अलग-अलग प्रकार के फिंच बने होंगे। तो यहाँ पर जैसे देखिए कि एक फिंच ऐसा है जो गाने वाला फिंच है, दूसरा फिंच जो है वो है कलियाँ खाने वाला फिंच, तीसरा फिंच जो है वो पेड़ पर रहने वाले फिंच, और कुछ फिंच ऐसे थे जो जमीन पर रहते थे। तो हो गए अलग-अलग प्रकार के फिंच। फिर इनसे जब नई प्रजाति बनी होंगी तो गाने वाले जो फिंच थे उनसे जब नई प्रजाति बनी तो ये दो प्रकार की बन गई, हरे रंग के फिंच और स्लेटी रंग के फिंच, ये भी गाने वाले फिंच थे। इसी प्रकार से जो फिंच कलियाँ खाते थे वो शाकाहारी फिंच हो गए। ऐसे ही जो पेड़ पर रहने वाले फिंच थे तो कुछ फिंच ऐसे थे जो बड़े पेड़ पर रहने लगे, कुछ फिंच ऐसे थे जो छोटे पेड़ पर रहने लगे। फिर जमीन पर रहने वाले जो फिंच थे उनमें से कुछ फिंच ऐसे थे जो बड़े मैदान में रहते थे, कुछ छोटे मैदान में रहते थे। फिर वहां पर जो उनको भोजन मिलता था उस हिसाब से कुछ फिंच ऐसे थे जमीन पर रहने वाले जो बीज खाते थे, कुछ कैक्टस के फूलों का रस चूसते थे। तो क्या हुआ, इन सभी फिंच का जो निर्माण हुआ है उनके पूर्वज कैसे थे? फिंच पक्षी ही थे, इन्हीं से ये विविध प्रकार के फिंच बने, इसलिए इसे एक शाखित पेड़ के द्वारा दर्शाया है। इसी प्रकार से हम देखते हैं पांच जगत वर्गीकरण। तो पांच जगत वर्गीकरण में हम देख रहे हैं कि पहला जो जगत है जगत मोनेरा। जगत मोनेरा में जितने भी जीव है, प्रोकैरियोटिक जीव है, धीरे धीरे में इनमें ऐसा विकास हुआ होगा कि फिर जगत प्रोटिस्टा बन गए। जगत प्रोटिस्टा में भी कुछ ऐसे परिवर्तन, ऐसा विकास हुआ होगा तो कौन-कौन से जीव बने? जगत फंजाई, फिर जगत प्लांटी, जगत एनिमेलिया। इस प्रकार से जो पांच जगत है उसको भी एक शाखित पेड़ के द्वारा दर्शाया गया है। फिर चौथा सिद्धांत उन्होंने दिया कि किसी भी जगह पर पाए जाने वाले जो जीव होते हैं, उनकी जो जनसंख्या होती है जीवों की, उनमें विविधता पाई जाती है और इनमें से जो विविधता है या जो विभिन्नता है वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाती है। जैसे कि किसी के बालों का रंग, एक पीढ़ी में, एक जनसंख्या में बालों का रंग काला है तो उसमें से कुछ विभिन्नता अगली पीढ़ी में जाएगी, तो अगली पीढ़ी में हो सकता है बालों का रंग जो है काला हो या कुछ चेंज हो जाए। तो ये विभिन्नता जो होती है ये एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाती है, चाहे आँखों का रंग ले लीजिए, बालों का रंग ले लीजिए या दूसरी भी कोई भी विभिन्नता हो सकती है जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाती है। पांचवा सिद्धांत उन्होंने बताया कि हर प्राणी जो होता है, इस जगत में जितने भी प्राणी हैं, हर प्राणी अपना अस्तित्व बनाए रखना चाहता है और अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए उनमें विभिन्नताएं पाई जाती है, ठीक है। और जैसे कि अभी हमने बात की कि ये जो विभिन्नता है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाती है। जब ये विभिन्नता एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाती है तब जो संतान पीढ़ी होती है वो जनक पीढ़ी से अलग हो जाती है। उनमें क्योंकि बदलाव हो गया, परिवर्तन हो गया, तो थोड़ी अलग दिखने लगी। फिर वो जो संतान पीढ़ी से जब नई प्रजाति बनेगी तो वो और भी अलग हो जाएगी, एक नई प्रजाति का निर्माण होगा। इस प्रकार से ये विभिन्नता के कारण जीवों का विकास जो है वो चलते रहता है।
छठवां सिद्धांत उन्होंने दिया कि ये जो विभिन्नता हम जो बोल रहे हैं कि ये जो विभिन्नता एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाती है, ये काफ़ी लाभदायक सिद्ध होती है। और ये लाभदायक विभिन्नता के कारण ही विविध प्रजातियाँ जो है वो आवास में रहने लगती है। जो ज़्यादा सक्षम प्रजाति होगी वो क्या करेगी, वहाँ से पहले मौजूद जो आबादी है उसका स्थान लेने लगेगी। जैसे आगे अभी हम देखते हैं कि मनुष्य की जो संख्या है दिन प्रतिदिन बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रही है, दूसरी प्रजातियों की संख्या मनुष्य की अपेक्षा कम होती जा रही है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि मनुष्य जो है वो ज़्यादा सक्षम प्रजाति है। तो पहले बहुत जंगल हुआ करते थे, जानवर हुआ करते थे, तब मनुष्य की संख्या कम थी, लेकिन धीरे-धीरे मनुष्य की आबादी बढ़ने लगी क्योंकि ये सबसे ज़्यादा सक्षम प्रजाति है और इसने दूसरे जीवों का स्थान ले लिया है। तो जो ज़्यादा सक्षम प्रजाति रहेगी वो पहले से मौजूद प्रजाति की क्या करने लगेगी, जगह लेने लगेगी, उनकी आबादी अपने आप बढ़ जाएगी। और इस प्रकार बढ़ती हुई आबादी से क्या होता है, क्रमशः बदलाव होते रहता है, परिवर्तन होते रहता है और जिससे जीवों का विकास चलते रहता है। तो अब प्रश्न यह है कि क्या डायनासोर जो विलुप्त हुए थे, तो डायनासोर के विलुप्ति के पीछे भी क्या किसी सक्षम प्रजाति का हाथ हो सकता है? क्या कोई ऐसी प्रजाति आई होगी जिसके कारण डायनासोर जो है धीरे-धीरे विलुप्त हो गए? इसके बारे में आपकी क्या राय है? आप इसमें अपने सुझाव लिख सकते हैं।
क्या आप जानते हैं जैव विकास के सिद्धांत एवं उसे प्रतिपादित करने का विवरण डार्विन द्वारा लिखित पुस्तक on the origin of species by natural selection तथा वेलेस द्वारा लिखित पुस्तक डार्विनिज्म में मिलता है। ये पुस्तकें क्रमशः सन अठारह सौ उनसठ और सन अठारह सौ नवासी में छपी थी।
क्या आप जानते हैं कि डार्विन्स फिंचेस क्या है और ये बायोलॉजिस्ट्स के लिए इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है? वैसे फिंच एक खास तरह की छोटी चिड़िया होती है। वह लंबे समय से फिंचेस पे स्टडी होती आ रही है, जो कई तरह की साइंटिफिक थियरीज के लिए जिम्मेदार हैं। लेकिन आखिर ये सब कैसे हुआ? दिसंबर 1831 में चार्ल्स डार्विन ने साउथ अमेरिका के सर्वे के लिए बीगल नाम के एक जहाज़ से अपनी समुद्री यात्रा शुरू की। डार्विन का क्रू कोस्ट लाइन के सर्वे में व्यस्त था, जबकि वो खुद रास्ते में पड़ने वाले आइलैंड की छानबीन कर रहे थे। 1835 में बीगल इक्वाडोर के पास गैलापागोस आइलैंड के पास पहुँचा। अपनी इस यात्रा के दौरान डार्विन ने जो नोटिस किया, वो हैरान कर देने वाला था। विशाल कछुए, जलीय इग्विनास यानी गोह और फिंचेस को इकट्ठा करके डार्विन वापस आ गए। यूके वापस आने पर उन्होंने ऑर्निथोलॉजिस्ट जॉन गोल्ड के साथ उनकी स्टडी शुरू की, जिससे कई इंटरेस्टिंग रिजल्ट सामने आए।
साइंटिस्ट्स ने पाया कि सभी बर्ड्स साउथ अमेरिका के मेनलैंड पर पाई जाने वाली फिंचेस के काफ़ी सिमिलर हैं, जो इस बात को सिद्ध करती थीं कि वास्तव में इन फिंचेस ने मेन आइलैंड पर बसेरा किया था। हालाँकि Galapagos finches original main island species से तो अलग थीं, साथ ही वो एक दूसरे से भी अलग थीं। इन फिंचेस के बीच उनके रंग, चोंच के आकार और पंजों में बड़ा अंतर था, जिसके लिए उनके खान पान को जिम्मेदार समझा गया। कुछ चिड़ियों की चोंच लंबी और पतली थी, जबकि उनके पंजे नुकीले थे, जो उन्हें कीड़े पकड़ने और खाने में उनकी मदद करते थे, जबकि दूसरी चिड़ियों की चोंच बड़ी और मज़बूत होती थी, जो नट्स यानी बादाम वगैरह तोड़ने में उनकी मदद करती थी। आइलैंड के बीच दूरी ज़्यादा होने के कारण फिंचेस की अलग अलग प्रजातियों के बीच प्रजनन मुश्किल था और इसलिए ऐसा माना गया कि डिफरेंट आइलैंड्स की क्लाइमेटिक कंडीशन में फिट होने के लिए ओरिजिनल मेनलैंड फिंचेस लगातार विकसित होती गईं। डार्विन अपने साथ तेरह अलग अलग तरह की बर्ड्स लाए थे, जिनके बारे में यह अंदाज़ा लगाया गया था कि वो पूरी तरह नई स्पीशीज हैं। हालाँकि उनके बीच कई समानताएँ थीं, लेकिन कुछ अंतर भी थे जो उन्हें उनके पूर्वजों से मिले थे। डार्विन का मानना था कि अलग अलग और एक ही प्रजातियों के बीच का अंतर महज एक संयोग था। फिंचेस के बीच वेरिएशन का एक फ़ायदा यह था कि उनके बीच सर्वाइवल और रिप्रोडक्शन के चांसेस ज़्यादा थे। डार्विन ने अपनी इस थियरी को नेचुरल सिलेक्शन नाम दिया और इसे एक बुक के रूप में 1859 में पब्लिश किया। अर्थ की बायोडायवर्सिटी का ओरिजिन और EVOLUTION काफ़ी हद तक डार्विन की नेचुरल सिलेक्शन की थियरी से एक्सप्लेन किया जा सकता है। तो इस वीडियो में आपने जाना कि कैसे गैलापेगोस आइलैंड्स की फिंचेस डार्विन की रिवॉल्यूशनरी थियरी नेचुरल सिलेक्शन के लिए जिम्मेदार हैं। क्या इन बर्ड्स का EVOLUTION अभी भी हो रहा है? इस बारे में आपका क्या कहना है?
अब हम बात करेंगे प्रजातिकरण और अनुकूलन क्या है। बच्चों, प्रजातिकरण और अनुकूलन से संबंधित प्रश्न परीक्षा में आता है, जो दो नंबर के लिए आपको परिभाषा लिखने के लिए आएगा। तो आपको इसको उदाहरण के साथ लिखना है। तो बात करते हैं कि अनुकूलन हम किसे कहेंगे। तो किसी भी जीव का अपने आवास में ढलने की जो प्रक्रिया होती है उसी को हम अनुकूलन कहते हैं। तो सबसे अच्छा उदाहरण हम ले लेते हैं फिंच पक्षी का। हम जानते हैं कि जो फिंच पक्षी है इनमें काफ़ी विविधता उत्पन्न हुई खाद्य संसाधनों के अनुसार। ये अलग-अलग आवास में रहने लगे, वहाँ पर अलग-अलग आवास में रहने के कारण वो अपने ही परिवेश में ढल गए। और इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो फिंच पक्षी थे अपने आवास में अनुकूलित हो गए और इसी को हम कहते हैं अनुकूलन। तो किसी भी जीव का अपने आवास में ढल जाने की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है? अनुकूलन कहलाती है। तो जो भी जीव अपने आवास में अनुकूलित हो गया, अपने आवास में ढल गया, धीरे-धीरे उनकी आबादी क्या होगी? बढ़ने लगेगी, क्योंकि वो परिवेश उन्हें अच्छा लगने लगा, वो अनुकूलित हो गए, तो धीरे-धीरे उनकी जो संख्या है वो बढ़ने लगती है।
अब प्रश्न ये है कि डायनासोर की विलुप्ति के पीछे भी यही कारण हो सकता है कि हो सकता है कि डायनासोर अपने समय में, अपने परिवेश में अनुकूलित नहीं हो पाए होंगे, जिसके कारण वो विलुप्त हुए होंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर ढूँढने का प्रयास कीजिएगा। दूसरा प्रश्न यह है कि कुटुमसर गुफा की कानी मछली, जिसके बारे में आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा है, ये कानी मछली की जो प्रजाति है कैसे अपने वंश की प्रजातियों से अलग हो गई, फिर अलग होने के बाद अपने आवास में वो कैसे अनुकूलित हुई होगी, ये भी एक प्रश्न है और इसका आंसर ढूँढने का आप प्रयास कीजिएगा। तो अब हम बात करते हैं प्रजातिकरण की। प्रजातिकरण क्या है? तो हमने एक उदाहरण यहाँ फिर से हम फिंच पक्षी का लेंगे कि दक्षिण अमेरिका के महाद्वीपों में जो फिंच पक्षी थे, ये फिंच पक्षी की एक ही प्रजाति थी। एक ही प्रजाति से विविध प्रकार के फिंच पक्षी का निर्माण हुआ था। ये गलापागोस के अलग-अलग द्वीपों में रहने लगे थे। अब ये अलग-अलग आवास में रहने लगे, वहां पनपने लगे। ये इतने अलग हो गए कि एक द्वीप के जो फिंच पक्षी थे दूसरे द्वीप के फिंच पक्षी से लैंगिक प्रजनन करने में असमर्थ हो गए। इतने विभिन्नता इनमें आ गई थी। और इस प्रकार जीवों में विभिन्नता से या जीवों में विविधता से अलग प्रजातियों का बनना ही प्रजातिकरण कहलाता है। तो प्रजातिकरण यानी एक नई प्रजाति क्यों बनी? क्योंकि जीवों में विविधता उत्पन्न हुई और जिसके कारण एक नई प्रजाति बन गई, और नई प्रजातियों का बनना ही क्या कहलाता है? प्रजातिकरण कहलाता है। तो प्रजाति आखिर क्या है? तो डार्विन के समय प्रजाति जीवों के समूह को कहा गया जो आपस में लैंगिक प्रजनन कर सकते हैं। ऐसे जीवों को उन्होंने प्रजाति कहा गया और उनको इन्होंने जैविक प्रजाति कहा। लेकिन डार्विन काफी चिंतित थे। उनके चिंता का कारण था कि कुछ ऐसे जीव है जैसे कि कछुआ, छिपकली है, इनमें भी लैंगिक प्रजनन होता है, लेकिन लैंगिक प्रजनन होने के बावजूद इनसे जो जीव बनी वो काफी अलग थे, उनमें काफी भिन्नता थी और इसलिए इन्हें एक नई प्रजाति ही मानना पड़ा। तो इस प्रकार से क्या हुआ, लैंगिक प्रजनन वाले जीवों से प्रजाति तो बनी लेकिन वो काफी अलग थी, इसलिए उन्हें एक नई प्रजाति के रूप में माना गया। और साथ ही डार्विन ये सिद्ध नहीं कर पाए कि जो कुछ जीव ऐसे होते हैं जो लैंगिक प्रजनन नहीं करते, मतलब अलैंगिक प्रजनन करने वाले जीव जैसे कि जीवाणु हैं, कुछ पौधे हैं जो अलैंगिक प्रजनन करते हैं, इन जीवों के बारे में उन्होंने कोई जानकारी नहीं दी।
तो बात यह है कि प्रजातिकरण क्यों हो रहा है, क्यों नई नई प्रजातियाँ बन रही है? तो प्रजातिकरण होने के पीछे तीन कारण हो सकते हैं। एक हो सकती है प्राकृतिक आपदा, दूसरा आवास और तीसरा है खाद्य संसाधन में बदलाव। तो अगर किसी जीव की प्रजाति वहाँ रह रही है और वहाँ पर किसी प्रकार की प्राकृतिक आपदा हो जाती है, बाढ़ आ जाती है, भूकंप आ जाता है, तो वो जीव तो मर जाएँगे। हो सकता है उसमें से कुछ जीव बच गए। अब वो अपना अस्तित्व बनाने, बनाए रखने के लिए दूसरे जीव के साथ लैंगिक प्रजनन करेंगे, तो क्या होगा, एक नई प्रजाति का निर्माण हो जाएगा, इसलिए नई प्रजातियाँ बन रही है। दूसरा कारण हो सकता है इनका आवास। आवास इनका बदल जा रहा है, जिसकी वजह से भी एक नई प्रजातियों का निर्माण हो सकता है। तीसरा है खाद्य संसाधन में बदलाव। जहाँ पर वो रह रहे उन्हें वो खाद्य संसाधन नहीं मिल रहा होगा, तो अपने आप को बचाने के लिए वो दूसरे खाद्य संसाधन पर निर्भर हो रहे होंगे, जिसके कारण भी एक उनसे जो जीव बनेंगे एक नई प्रजाति के रूप में दिखेंगे। तो इस प्रकार से ये नई नई प्रजातियों का निर्माण हो रहा है और शायद इसी वजह से इतनी विविधता जीवों में हमें दिखाई दे रही है। तो डार्विन इसके बाद भी नए जीव कैसे बनते हैं, कैसे इतनी विविधता उत्पन्न होती है, इस पर उन्होंने काफ़ी वर्षों तक अध्ययन किया। और डार्विन के बाद एक और वैज्ञानिक आए, ग्रेगर जॉन मेंडल। उन्होंने भी विविधता कैसे उत्पन्न होती है इसके बारे में बताने के लिए उनका भी काफ़ी योगदान रहा है। अब ये कैसे उत्पन्न होती है इसे हम समझेंगे आनुवंशिकी अध्याय में।
आखिर ऑस्ट्रेलिया के जानवर इतने अलग क्यों होते हैं? इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये अद्भुत जानवर स्पीसिएशन यानी प्रजातिकरण प्रोसेस के ज़रिए कैसे बनते हैं। स्पीसिएशन वो प्रोसेस है जिसमें EVOLUTION यानी क्रमागत विकास की श्रृंखला के दौरान नए और विशिष्ट प्रकार के जीव बनते हैं। आज सभी कॉन्टिनेंट्स अलग अलग हैं, लेकिन लाखों साल पहले पेंजिया नाम का सिर्फ़ एक सुपर कॉन्टिनेंट हुआ करता था। लेकिन फिर समय के साथ धीरे धीरे सभी कॉन्टिनेंट्स का सेपरेशन शुरू हो गया। जब ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट दूसरे सभी कॉन्टिनेंट से अलग हो गया तो उसके प्लांट्स और एनिमल्स भी दूसरे कॉन्टिनेंट की स्पीशीज से अलग हो गए। प्लांट्स और एनिमल्स का यही आइसोलेशन नई प्रजातियों के उद्भव का कारण बना। कॉन्टिनेंट्स के आइसोलेशन ने स्पीशीज को अलग अलग जीन्स वाले दो पूल्स में बांट दिया। ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट में सी बैरियर होने के कारण प्लांट और एनिमल्स अपनी स्पीशीज की दूसरी पॉपुलेशन से अलग होते गए। अब नए जीन्स पूल्स के लिए क्लाइमेट, फ़ूड और कंपटीशन जैसी कंडीशंस बिल्कुल अलग थीं। इसे स्पीसिएशन में दूसरा की पार्ट माना जाता है। जो प्लांट्स या एनिमल्स नई कंडीशंस को अडॉप्ट नहीं कर पाए, उनकी डेथ हो गई, जबकि जिन्होंने नई कंडीशंस को अडॉप्ट कर लिया, वो बच गए। नेचुरल सिलेक्शन प्रोसेस में जीन्स पूल्स समय बीतने के साथ चेंज होते गए, जिसके चलते स्पीशीज पीछे छोड़े गए स्पीशीज से भिन्न होते गए। स्पीसिएशन का ये तीसरा स्टेप था।
इवेंचुअली स्पीशीज में इतना ज़्यादा अंतर आ गया कि आइसोलेटेड स्पीशीज में इंटरब्रीडिंग बंद हो गई, जिससे नई स्पीशीज का उद्भव हुआ। यह स्पीसिएशन का फाइनल स्टेप है। ऑस्ट्रेलियन स्पीशीज के अलावा मेडागास्कर का लीमर और बाओबाब जैसे कई एग्जाम्पल्स हैं जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट से अलग हो गए थे। फ़ेमस जाइंट टर्टल्स और यूनिक कॉर्मोरेंट्स यानी जलकाग साउथ अमेरिका से अलग हुए गैलापेगोस आइलैंड पे पाए जाते हैं। इनके पूर्वज यहाँ या तो उड़ के आए थे या तैर के, या फिर सबसे करीब के कॉन्टिनेंट से राफ्ट यानी बेड़े के ज़रिए यहाँ आए थे। इन स्पीशीज की अपनी विशिष्टता है। इंसानी या प्राकृतिक कारणों से इनके अलग एनवायरनमेंट में कोई चेंज होता है तो ये विलुप्त हो सकती हैं। जब ह्यूमंस ने तस्मानियन टाइगर के हैबिटेट में घुस के इनका शिकार करना शुरू किया तो ये विलुप्त हो गए। तो ये फ़िज़िकल बैरियर्स के कारण होने वाले स्पीसिएशन के कुछ एग्जाम्पल्स हैं। सेम स्पीशीज के मेंबर्स भी बायोलॉजिकल और बिहेवियरल बैरियर के कारण एक्सटिंक्ट हो सकते हैं। अलग अलग जगहों में रहने के कारण सेम स्पीशीज की बर्ड्स में समय के साथ डिफरेंट मीटिंग रिचुअल्स यानी समागम की अलग पद्धति विकसित हो जाती है और इसलिए फीमेल्स सिर्फ़ उसी जगह के मेल्स के रिचुअल्स की तरफ़ आकर्षित होती हैं। ठीक इसी तरह अलग अलग जगहों में रहने वाले जीवों को अलग अलग क्लाइमेटिक कंडीशंस या फ़ूड प्रेशर्स का सामना करना पड़ता है और इसलिए उनका मेटिंग सीज़न अपनी ही स्पीशीज के मेंबर्स के साथ सिंक्रोनाइज्ड नहीं होता। इस तरह की घटना नॉर्थ अमेरिका में रहने वाले टोड्स के साथ देखने को मिली है। समय के साथ इन दोनों का ही स्पीसिएशन हुआ, जिसे रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन के रूप में जाना जाता है। तो याद रहे, दुनिया भर के जानवरों और वनस्पतियों की अद्भुत विविधता स्पीसिएशन प्रोसेस की वजह से है।
मुख्य शब्द कीवर्ड्स जीवों का विकास, प्रजातिकरण, अनुकूलन, प्राकृतिक चयन, कृत्रिम चयन, जीवाश्म, समवृत्ति लक्षण, सजातीय लक्षण। हमने सीखा। पहला, जीवों का विकास के सिद्धांत के अनुसार समय के साथ प्रजातियों की आबादी में अंतर आता है। प्रकृति में नई प्रजातियाँ पूर्ववर्ती प्रजातियों से प्राकृतिक चयन की प्रक्रिया द्वारा उत्पन्न होती रहती है। दूसरा, किसी भी सिद्धांत को प्रतिपादित करने से पहले कई प्रकार के प्रमाण और तथ्य जुटाना, उनकी निरंतर जाँच करना और गहन अध्ययन करना ज़रूरी है। तीसरा, मनुष्य द्वारा चयनित लक्षणों के अनुसार जीवों में परिवर्तन लाने की प्रक्रिया कृत्रिम चयन है। चौथा, प्रकृति में निरंतर होने वाली चयन की प्रक्रिया, जिनमें भौगोलिक परिस्थितियों के अनुरूप लक्षणों का चयन होता रहता है, प्राकृतिक चयन कहा जाता है। पांचवा, किसी जीव के अपने आवास में ढल जाने की प्रक्रिया को हम अनुकूलन कहते हैं। अपने आवास में अनुकूलित जीवों की आबादी समय के साथ बढ़ती रहती है। छठवां, प्रजाति या जीवों का ऐसा समूह जो आपस में लैंगिक प्रजनन कर सके, जैविक प्रजाति माना गया। सातवां, विविध जीवों की उत्पत्ति एक समान पूर्वज से हुई है, इसलिए विकास की प्रक्रिया को एक शाखित पेड़ के रूप में दर्शाया जा सकता है।